परिचय इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे पूरांक को परिभाशित करना, पूरांक के गुण धर्म बताना और पूरांक की संक्रियाओं को बताना पूरांकों का गुण धर्म चातरो यदि हम दो पूरांक को जोड़ें तो योग क्या होगा? आईए देखें, रोहन के पास च्छे गेंदे हैं, उसके मित्र सोहन के पास पांच गेंदे हैं, उनके पास कुल मिलाकर कितनी गेंदे हैं? जी हाँ, उनके पास कुल ग्यारा गेंदे हैं, इस उधारन से हम देख सकते हैं कि दो पूरांक का जोड़ भी एक पूरांक ही प्रदान करता है, अताहा पूरांक योग संक्रिया के नियम के सापेक्ष संवृत्य होते हैं, रीना को देखो, उसके पास पांच चॉकलेट्स हैं, यदि वो तीन चॉकलेट्स अपने भाई को दे देती हैं, तो उसके पास अब कितनी चॉकलेट बचेगी? जी हाँ, आप सही हैं, उसके पास दो चॉकलेट्स बचेगी, इस उधारन से हमने देखा कि दो पूरांक का, कि दो पूरांकों का व्यवकलन भी एक पूरांक होता है, अतहा पूरांक व्यवकलन की संक्रिया के नियम के सापेक्ष सम्वृत्त होते हैं, समाने तोर पर किनी भी दो पूरांकों को A और B के लिए A जमा B एक पूरांक होता है, इसी प्रकार किसी भी दो पूरांकों A और B के लिए A घटा B एक पूरांक होता है, पुनांकों का गुण धर्म आईए अब एक दूसरे गुण धर्म को जानें यह क्रम विनिमियता का गुण है यह 10 रुपे का नोट है यदि हम इसमें 2 रुपे का एक सिक्का जोड़तें तो हमें 12 रुपे प्राप्थ होंगे अब 2 रुपय का एक सिका लीजिए और इसमें 10 रुपय का एक नोट चोड़िए हमें पुना 12 रुपय ही प्राप्त होंगे या हम इसे 10 जमा 2 बराबर 12 की रूप में लिख सकते हैं और 2 जमा 10 बराबर 12 भी दोनों ही स्थितियों में उत्तर समान रहेगा इसका आर्थ है कि पुनांकों को किसी भी करम में जोड़ा जा सकता है अतहा पुनांकों का योग करम विनिमेता के नियम का पालन करता है साधर अनता किनी दो पुनांकों A और B के लिए हम कह सकते हैं कि A जमा B बराबर है B जमा A के पूरांकों का गुन धर्म, छात्रों, क्या पांच घटा कोश्टक में घटा तीन बराबर है कोश्टक में घटा तीन घटा पांच के? जी नहीं क्योंकि पांच घटा कोश्टक में घटा तीन बराबर पांच जमा तीन बराबर आठ और कोश्टक में घटा तीन घटा पांच बराबर घटा तीन घटा पांच बराबर घटा आठ अता हम कह सकते हैं कि व्यवकलन की संक्रिया क्रम विनिमेता की गुन का पालन नहीं करती अब इस उधारण को देखें हम पूरां को घटा तीन घटा दो और घटा पांच को लेते हैं कोश्टक में घटा पांच जमा कोश्टक में घटा तीन जमा कोश्टक में घटा दो और कोश्टक में घटा पांच जमा कोश्टक में घटा तीन जमा कोश्टक में घटा दो को देखिए, पहले योग में कोश्टक में घटा तीन और कोश्टक में घटा दो को एक साथ रखा गया है, और दूसरे में कोश्टक में घटा पांच और कोश्टक में घटा तीन को एक साथ रखा गया है, दोनों ही स्थितियों में हमें परिणाम घटा दस प्राप्त होता है, य A, B और C के लिए हम कह सकते हैं कि A जमा कोश्ठक में B जमा C बराबर कोश्ठक में A जमा B जमा C के. योजे तत्समक जब हम शूने को किसी पूर्ण संख्या से जोड़ते हैं तो हमें वही पूर्ण संख्या प्राप्थ होती है. शून्ने पूर्ण संख्याओं की एक योज्य तस्मक है। इसी प्रकार यदि हम शून्ने को पूरांकों से योग करें तो हमें वही पूरांक प्राप्त होते हैं। साधर्णता किसी भी पूरांक के लिए ए जमा शून्ने बराबर ए पराबर शून्ने जमा ए होता है। पूनांकों का गुणन हम जानते हैं कि पून संख्याओं का गुणन पुंद्रा वरती योग होता है उधारन सुरूप 2 जमा 2 जमा 2 बराबर 3 गुणा 2 बराबर 6 इसी प्रकार पूनांकों का गुणन भी पुंद्रा वरती योग होता है उधारन सुरूप कोश्टक में घटा पांच जमा कोश्टक में घटा पांच जमा कोश्टक में घटा पांच पराबर तीन गुणा कोश्टक में घटा पांच इसलिए तीन गुणा कोश्टक में घटा पांच बराबर घटा पंद्रा आईए अब धनात्मक और रिनात्मक पु हमें घटा 24 प्राप्थ हुआ, इसी प्रकार 5 गुणा कोश्टक में घटा 4 बराबर घटा कोश्टक में 5 गुणा 4 बराबर घटा 20. दो रिनात्मक पुणांकों का गुणन, दो रिनात्मक पुणांकों का गुणन फल एक धनात्मक पुणांक होता है, हम दो रिनात्मक पुणांकों को पूर्ण संख्या की तरह गुणा करते हैं, समानिता किने भी दो धनात्मक पुणांकों ए और बी के लिए कोश्टक में दूसरे उधारन में तीन रिनातमक पोड़ाइकों का गुणन हुआ है। तीसरे उधारण में चार रिनात्मक पुड़ांकों का गुड़न हुआ है और चौते उधारण में पांच रिनात्मक पुड़ांकों का गुड़न हुआ है। तीन या ज्यादा रिनात्मक पूरांकों का गुड़न, इन गुड़नों से हमने देखा कि दो रिनात्मक पूरांकों का गुड़न फल धनात्मक पूरांक है, तीन रिनात्मक पूरांकों का गुड़न फल रिनात्मक पूरांक है, चार रिनात्मक पूरांकों का गुड़न फल धनात्मक पूणांक है हम देख सकते हैं कि पहले और तीसरे उधारण में गुणा किये गए रिनात्मक पूणांकों की संक्या सम, क्रमशा, दो और चार थी इसलिए एक और तीन में प्राप्त गुणांपल धनात्मक है और दो एवं चार और धारण में गुणा किये गए रिनात्मक पूणांकों की संक्या विशम थी इसलिए दो एवं चार में प्राप्त गुणांपल रिनात्मक पूणांक है अता हम कह सकते हैं कि गुणांपल रिनात्मक पूणांकों की संक्या यदि सम हो तो गुणन फल धनात्मक पुणांक होता है और यदि गुणन में रनात्मक पुणांकों की संख्या विशम हो तो गुणन फल रनात्मक पुणांक होता है पुणांकों के गुणन के गुण धर्म दो पुणांकों का गुणन फल भी एक पुणांक होता है उधारण के लिए कोश्ठक में घटा 20 गुणा, कोश्ठक में घटा 5 बराबर 100, कोश्ठक में घटा 15 गुणे 17 बराबर घटा 255, अता हम कह सकते हैं कि गुणन्योग की संक्रिया के सापेक्ष सम्वृत्त है, समानिता A और B पुणांगों के लिए A गुणा B एक पुणांग ह इस उधारण को देखिए, हम देख सकते हैं कि 3 गुणां कोश्ठक में घटा 4 बराबर कोश्ठक में घटा 4 गुणा 3, इसलिए पुणांकों का गुणां करम, विनिमे के गुणांग का पालन करता है, समानिता किनी 2 पुणांगों A और B के लिए, A गुणा B बराबर B रिनात्मक पूरांख और शुने का गुणन फल शुने होता है। जब हम किसी पूरांख से एक का गुणा करते हैं तो गुणन फल वही पूरांख प्राप्त होता है। उधारन स्वरूप कुछ तक में घटा 3 गुणा 1 बराबर घटा 3 एक गुणा 5 बराबर 5 इस कार्थ है एक पूरांख के लिए गुणात्मक तस्समक है। समानिता किसी भी पूरांख एक के लिए ए गुणा 1 बराबर एक गुणा ए बराबर ए लेकिन जब हम किसी पूरांख का घटा एक से गुणा करते हैं तो हमें पूरांख का योज्य प्रतिलूम प्राप्त होता है। इन उधारणों में घटा 3 हो गया है 3, घटा 6 हो गया है 6, 13 हो गया है घटा 13 और घटा 25 हो गया है 25। साचर्रे और वित्रण का गुण धर्म, तीन पुणांकों का गुणन फल, पुणांकों के समु बद्धदा पर निर्फ़र नहीं होता और इसे गुणन का साचर्रे गुण कहते हैं किनी तीन पुणांकों A, B और C के लिए कोश्टक में A गुणा B, गुणा C, बराबर A गुणा कोश्टक में B गुणा C, उधारन सो रूप, साथ गुणा कोश्टक में 6, गुणा कोश्टक में घटा 4, बराबर साथ गुणे कोश्टक में घटा 6, गुणा कोश्टक में घटा आईए अब गुणन के वित्रन गुण की तरफ बढ़ें किनी भी पुणा को A, B और C के लिए A गुणा कोश्ठक में B जमा C बराबर A गुणा B जमा A गुणा C उधारन सो रूप कोश्ठक में घटा 2 गुणा कोश्ठक में 3 जमा 5 बराबर कोश्ठक में घटा 2 गुणा 3 जमा कोश्ठक में घटा 2 गुणे 8 इसी प्रकार तीन पोड़ां को A, B और C के लिए A गुणा कोश्ठक में B घटा C बराबर A गुणा B घटा A गुणा C. उधारन स्वरूप 4 गुणा 3 घटा 8 कोश्ठक में बराबर 4 गुणा 3 घटा 4 गुणा 8. भाग हम जानते हैं कि भाग गुणन की व्युक्रम संक्रिया है क्योंकि 3 गुणा 5 बराबर 15 इसलिए 15 भाग 5 बराबर 3 और 15 भाग 3 बराबर 5. जब हम रिनात्मक पुणांक को एक धनात्मक पुणांक से भाग देते हैं तो हम उनका भाग पून संख्याओं की तरह करते हैं और उनके भाग फल के आगे एक चुन्न लगा देते हैं. इस प्रकार हमें एक रिनात्मक पुणांक प्राप्थ होता है. समानिता किनी दो धनात्मक पुणांकों A और B के लिए A भाग कोश्टक में घटा B बराबर कोश्टक में घटा A भाग B जहां B शूने के बराबर नहीं है. भाग का गुण धर्म किसी पुणांक से भाग देने पर भाग फल शून ने आता है। तो गुणन फल वही पुणांक नहीं होगा। उसे संक्षेप में दोहराएं। पुणांक संख्याओं का सबसे बड़ा संचयन है जो पुण संख्याओं और उसकी रिणात्मक संख्याओं के योग से बनता है। यदि A और B पुणांक हैं तो A जमा B और A घटा B भी पुणांक होंगे। यदि A और B कोई पुणांक हैं तो सभी पुणांकों A और B के लिए A जमा B बराबर B जमा A होगा। यदि A, B और C कोई पुणांक हैं तो सभी पुणांकों A, B और C के लिए A जमा B जमा C बराबर A जमा कुष्ठक में B जमा C होगा। और C के लिए कुष्ठक में A जमा B जमा C पराबर A जमा कुष्ठक में B जमा C होगा। पूरांक 0 के योग के सापेक्ष तस्मक है यानि सभी पूरांकों A के लिए A जमा 0 पराबर 0 जमा A बराबर A है। एक धनात्मक और एक रिनात्मक पूरांक का गुडन फल रिनात्मक और एक दो रिनात्मक पूरांकों का गुडन फल धनात्मक होता है। गुडन में रिनात्मक पूरांकों की संख्या यदि सम हो तो गुडन फल धनात्मक पूरांक होता है। और यदि गुणन में रनात्मक पुणांकों की संख्या विशम हो, तो गुणन फल रनात्मक पुणांक होता है. यदि A और B पुनांक हैं तो A गुणा B भी एक पुनांक है यानि किसी पुनांक A के लिए एक गुणा A बराबर A गुणा 1 बराबर A है यदि A, B और C पुनांक हैं तो कुष्ठक में A गुणा B गुणा C बराबर A गुणा कुष्ठक में B गुणा C यदि A, B और C पुनांक हैं तो किनी भी पुनांकों A, B और C के लिए A गुणा कुष्ठक में B जमा C बराबर A गुणा B जमा A गुणा C है जब एक धनात्मक पुनांक को रिनात्मक पुनांक से भाग देते हैं तो प्राप्त भागफल रिनात्मक होता है इसके ठीक उलट भी सही होता है एक रिनात्मक पुनांक का किसी रिनात्मक पुनांक से भाग देने पर प्राप्त भागफल एक धनात्मक पुनांक होता है किसी पुनांक A के लिए A भाग 0 ने आपरिभाशित होता है और A भाग 1 बराबर A होता है